प्यारे बच्चों, आज मैं आपके साथ कंप्यूटर की वर्कशीट नंबर तीन को डिस्कस करूंगा। यह वर्कशीट आपकी चैप्टर नंबर एक से बनाई गई है। आओ बच्चों, वर्कशीट को पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है कि आपको कंप्यूटर स्टार्ट कैसे करना है या कंप्यूटर कैसे स्टार्ट किया जाता है। जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको एक डेस्कटॉप कंप्यूटर का चित्र दिखाया गया है, जिसमें आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है monitor, keyboard, mouse and CPU. CPU में आपको एक बटन पर यहाँ पर हाईलाइट किया गया है कि ये बटन कौन सा है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ स्टार्ट बटन, ये कौन सा बटन है बच्चों? स्टार्ट बटन है। आओ अब इसके बारे में हम यहाँ पर हाँ, लिखा हुआ उसको पढ़ते हैं। To start the computer we need CPU must press the start button. Computer को स्टार्ट करने के लिए हमें सीपीयू पर मौजूद जो स्टार्ट बटन है उसको प्रेस करना पड़ता है। The first program that starts in the computer by pressing the start button is called operating system. और जैसे ही आप सीपीयू पर मौजूद स्टार्ट बटन को प्रेस करते हैं तो सबसे पहला प्रोग्राम जो शुरू होता है उसको हम कहते हैं operating system. Some famous operating systems programs are named Windows and Linux. तो कुछ जो प्रसिद्ध ऑपरेटिंग सिस्टम है उनके नाम है विंडोज़ और लिनक्स। देखिए बच्चों, यहाँ पर बताया गया है कि कंप्यूटर को स्टार्ट आप कैसे करोगे। आपको स्टार्ट बटन को प्रेस करना होगा और जैसे ही आप स्टार्ट बटन को प्रेस करते हो तो कंप्यूटर के अंदर जो पहला प्रोग्राम चलता है, यानी कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए जो पहला प्रोग्राम चलता है उसको हम कहते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक है बच्चों, ये था ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि Hardware और यहाँ पर software के बारे में बताया गया है। Hardware क्या होते हैं? देखिए, physical and physical devices that we can see and feel by touching are called hardware. ऐसे डिवाइसेस जिसको हम हाँ हम उसको टच कर सकते हैं और उसको महसूस कर सकते हैं, उसको हम Hardware कहते हैं। देखिए बच्चों, कंप्यूटर में जो कंप्यूटर का जितनी भी पेरिफेरल डिवाइसेज होती है, यानी कंप्यूटर का जितने भी डिवाइसेज होते हैं जिनको हम टच करते हैं तो उनको हम Hardware कहते हैं।
जैसे उदाहरण के तौर पर monitors, mouse, keyboard, hard disk, CD, pen drive, communication devices such as computer, laptop, mobile phones, tablet etcetera. ये सभी क्या Hardware है। यहाँ पर नीचे मैंने चित्र के द्वारा भी आपको समझाया है कि Hardware कौन-कौन से है और कैसे दिखते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर हाँ पांच हाँ, चित्र दिखाए गए हैं। तो पहला चित्र आपका किसका है? मॉनिटर का है। जब आप डेस्कटॉप कंप्यूटर पे जो सामने स्क्रीन होती है उसको हम मॉनिटर कहते हैं। उसके बाद सीपीयू है। देखिए जैसे हम स्टार्ट बटन को दबाते हैं ना तो उसके आ, अंदर जो मशीनरी है जो है सीपीयू जो कैबिनेट के अंदर, उसके अंदर एक छोटा सा डिवाइस लगा रहता है, इसको हम सीपीयू कहते हैं। फिर देखिए बच्चों यहाँ पर एक वेब कैमरा है। वेब कैमरा आ, हमें जो इंटरनेट पर चैटिंग के लिए आप वेब कैमरे का इस्तेमाल कर सकते हो, तो इस तरह वेब कैमरे का इस्तेमाल होता है। फिर है नीचे मॉडम है। अगर आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर में या लैपटॉप में हाँ चाहिए तो आप मॉडम के ज़रिए इंटरनेट कनेक्शन ले सकते हो। फिर देखिए बच्चों ये कीबोर्ड है। तो कीबोर्ड क्या करता है, आपकी इंफॉर्मेशन कंप्यूटर के अंदर कीबोर्ड के द्वारा जाती है। तो इन सभी डिवाइसेस को आप टच कर सकते हो, तो इसलिए क्या है, इनको हम कहते हैं Hardware. और यहाँ पे देखिए माउस है। माउस का है जो उपयोग होता है वो भी आपको कंप्यूटर को ऑपरेट करने के लिए होता है, यानी आप माउस के द्वारा कंप्यूटर के अंदर इंफॉर्मेशन डाल रहे हो। इंफॉर्मेशन किस तरह की, जैसे आपको आ, कोई सॉन्ग प्ले करना है तो आप माउस के सहायता से आप उस सॉन्ग पर जाते हो, उसको चला लेते हो, ठीक है ना। तो इन सभी डिवाइसेस को आप टच कर सकते हो, तो ये सभी डिवाइसेस Hardware कहलाते हैं। अब देखिए बच्चों नीचे सॉफ्टवेयर के बारे में बताया गया है। A group of programs that make a communication device functional is called software. Software क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ प्रोग्राम्स है, यानी मल्टीपल प्रोग्राम्स है, उनकी ग्रुपिंग करके एक सॉफ्टवेयर बना दिया जाता है। Such as operating system, painting software, office software, gaming software, photo editing software etcetera.
देखिए बच्चों, जैसे कि अभी मैंने इससे पहले बताया कि जब स्टार्ट बटन को प्रेस करते हो तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो सबसे पहला प्रोग्राम चलता है उसको ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं। तो वो भी क्या है, वो बंच ऑफ प्रोग्राम्स होते हैं, यानी आपने बहुत सारे प्रोग्राम्स लिखे हैं कंप्यूटर को चलाने के लिए, तो ये बंच ऑफ प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह के जो प्रोग्राम्स होते हैं जो कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल्ड होते हैं, अब उनको टच नहीं कर सकते, उनको महसूस नहीं कर सकते क्योंकि वो कंप्यूटर के अंदर रखे हुए हैं। तो इस तरह के जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं, मतलब जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं, उनको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। जैसे पेंटिंग सॉफ्टवेयर है, आपको पेंट करना है, आप कंप्यूटर में पेंट सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो और पेंटिंग स्टार्ट कर सकते कर, कर देते हो। तो ये उसको आप टच नहीं कर पा रहे हो क्योंकि कंप्यूटर के अंदर है। तो ऐसी जितनी भी चीज़ें होती है जिसको आप टच नहीं कर पाते, मतलब कंप्यूटर फील्ड के अंदर बात कर रहा हूँ मैं, उनको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। देखिए उदाहरण मैंने यहाँ पर दिखाया गया है विंडोज, लिनक्स, ठीक है, ये दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम है। एम एस ऑफिस, जैसे आपने देखा होगा जो ऑफिसेज में आप एम एस वर्ड पे काम करते हो, एम एस एक्सेल पे काम करते हो, डेटाबेस के लिए एम एस एक्सेस इस्तेमाल करते हो, तो इस तरह के जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं, मतलब जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं, उनको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक, मतलब ये वर्कशीट हमने पढ़ ली है। अब इसके बिहाफ पर यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, write the difference between hardware and software. तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है बच्चों? जैसे कि मैंने बताया, पहला डिफरेंस क्या है, हार्डवेयर को हम टच कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर को टच नहीं कर सकते, ठीक है, पहला डिफरेंस तो ये हो गया। दूसरा डिफरेंस है बच्चों कि हाँ, जो हार्डवेयर होते हैं वो आप उनको फिजिकली कहीं पर हाँ इंस्टॉल करते हो, रखते हो, ठीक है ना, उनको आपस में जोड़ते हो, और वो फंक्शन कब करते हैं, सॉफ्टवेयर की मदद से, ठीक है। तो ये दोनों एक दूसरे पर डिपेंडेंट है। और जो तीसरा जो डिफरेंस बता सकते हो वो आप इनके एग्जाम्पल्स को बता सकते हो कि जो हार्डवेयर के एग्जाम्पल्स है वो है monitor, CPU, web camera, keyboard, mouse. और जो सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल है उनका, जैसे यहाँ पे मैंने दिया हुआ है विंडोज, लिनक्स और ऑफिस। तो इस तरह से आप तीन चार डिफरेंस यहाँ पर बता सकते हो। तो बच्चों आज की वर्कशीट थी जो कि इंग्लिश मीडियम की वर्कशीट थी, मैंने आपको हिंदी मीडियम में इसको समझाया है। आशा करता हूँ आप सबको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी।